हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका INDIAN COAST GUARD NAVIK and YANTRIK का जो पेपर हुआ है उससे रिलेटेड आपकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनने वाली है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके इतने नंबर हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगी आपकी, रिजल्ट कब तक आ जाएगा, टोटल बच्चे कितने पास किए जाएंगे, इससे रिलेटेड आपका जो भी सवाल है सभी का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों, INDIAN COAST GUARD का जो आपका पेपर है, जो भी डाउट है सभी का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से एग्जाम फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक जो भी अपडेट आती रहे सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, पोस्ट आपकी कितनी थी। आपका जो जनरल ड्यूटी का पोस्ट थी वो थी जनरल के लिए 114 सीट, ईडब्ल्यूएस के लिए 33, ओबीसी के लिए थी 83, एसटी कैंडिडेट थे अगर आप 7 सीट थी, एससी के लिए थी 23, यानी टोटल जो है 260 सीट थी जनरल ड्यूटी के लिए। वही डोमेस्टिक ब्रांच की बात कर लेते हैं। डोमेस्टिक ब्रांच की जनरल की थी 22 सीट, ईडब्ल्यूएस की थी 6, ओबीसी की थी 8, एसटी की थी 3, एससी की 11, यानी टोटल 50 सीट थी। वही बात कर लेते हैं मैकेनिकल की। मैकेनिकल ब्रांच की थी दोस्तों जनरल की 13, ईडब्ल्यूएस की 3, ओबीसी की 7, एसटी की 4, एससी की भी 4, यानी टोटल थी आपकी 31 वैकेंसी। वहीं बात कर लेते हैं इलेक्ट्रिकल की। इलेक्ट्रिकल में जनरल में थी 4, ईडब्ल्यूएस में थी 1, ओबीसी में भी 1, एसटी में थी 0, एससी में थी 1, यानी टोटल आपकी 7 वैकेंसी थी। वही बात कर लेते हैं इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रॉनिक्स की। इलेक्ट्रॉनिक्स में 7 सीट थी जनरल की, 0 थी आपकी ईडब्ल्यूएस की, 2 थी ओबीसी की, एसटी की 0 थी और एससी की 1 थी, यानी टोटल 10 सीट थी। तो ये थी आपकी वैकेंसी कैटेगरी वाइज, कौन कौन सी पोस्ट के लिए कैटेगरी वाइज आपकी कितनी सीट थी। सेक्शन ए में अगर आप दोस्तों ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और अनरिजर्व की बात कर लेते हैं कैटेगरी की, अगर आप ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस या यूआर अनरिजर्व, अगर आपके दोस्तों 30 या 30 से अधिक नंबर आ रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं। अगर आपके इतने नंबर हैं, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना, अगर आप इतने नंबर लेकर आना है तो आप सेफ जोन में हैं, यानी आपका सिलेक्शन होने वाला है, आपको नौकरी मिलने वाली है। वहीं सेक्शन सेकंड की बात कर लेते हैं। सेक्शन फर्स्ट में आपका एस सी एस टी रह गया। एस सी एस टी में अगर आपके 27 प्लस नंबर है तो आप सेफ जोन में हैं। अगर आपका दोस्तों 60 नंबर का जो पेपर था इतने नंबर हैं तो ये मान लीजिए आप सेफ जोन में, आपका सिलेक्शन होने वाला है, इससे कम नंबर आपके नहीं चलेंगे। वहीं सेक्शन सेकंड की बात कर लेते हैं। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए अगर आपके 20 प्लस मार्क्स हैं, एससी और एसटी में 17 प्लस मार्क्स है, यानी दोनों को मिलाकर आपका अगर 60 या 60 से ऊपर नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप सेफ जोन में हैं। अगर सेक्शन ए सेक्शन बी को मिलाकर आपके इतने नंबर हैं तो आप सेफ जोन में हैं। दोनों सेक्शन को मिलाकर कैटेगरी वाइज डीबी और जीडी की कितनी रहेगी वो मैं आपको बता देता हूं। अगर आपके फर्स्ट सेक्शन में 60, सेकंड में आपके 50 प्लस, अगर आपके इतने नंबर हैं दोस्तों टोटल, यानी लगभग 110 से प्लस नंबर अगर आपके हैं तो ये समझ लीजिए आपको नौकरी मिलने वाली है, आप भर्ती होने वाले हैं, सेलेक्ट होने वाले हैं कोस्ट गार्ड की जो आपकी वैकेंसी निकली थी। कैटेगरी वाइज मैंने आपको सीट बता दी। फिजिकल कब होगा आपका? INDIAN COAST GUARD and YANTRIK का आपका फिजिकल कब तक कराया जाएगा दोस्तों? मई में आपका फिजिकल कराया जाएगा, मई के लास्ट तक आपका फिजिकल कराया जाएगा। रिजल्ट कब तक आ जाएगा? रिजल्ट आएगा लगभग आपका 15 से 20 अप्रैल के बीच, क्योंकि आपकी जो प्रोसेस है काफ़ी तेज़ी से चली हुई है। फटाफट से आपका रिजल्ट आ जाएगा। Then उसके बाद मई में आपका रिजल्ट, फिजिकल कराने के बाद मई में, उसके बाद रिजल्ट फाइनल जो मेरिट लगेगी, फाइनल सिलेक्शन होगा, वो आपका मई में हो जाएगा फिजिकल के बाद। सभी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप दोस्तों इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन होना तय है। आप किस कैटेगरी से हैं, कितने नंबर आपके आ रहे हैं, सभी बातें आप कमेंट बॉक्स में बताएं, हमें भी पता चल जाए कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, आपका सिलेक्शन, कितने बच्चों का सिलेक्शन हो गया है इस बार। तो अगर आपके इतने नंबर हैं तो आपको बधाई हो, आप INDIAN COAST GUARD and YANTRIK की जो आपकी पोस्ट निकली थी उसमें सेलेक्ट हो गए। तो दोस्तों सभी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जरूर जाना एग्जाम फॉर यू चैनल को, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट आती रहे सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।